नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों आप ये तो जानते ही हैं कि भारती असेना विश्व की अच्छी पे मास्टर्स में से एक है लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारतिय सेना अपने अधिकारियों को सैलरी के अलावा और क्या-क्या सुविधाएं प्रदान करती हैं? क्या आप जानते हैं कि भारतिय सेनने अधिकारी किन-किन सुविधाओं से परिपूर्ण जीवन जीते हैं? अगर नहीं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंद तक बने रहें क्योंकि आज हम आपको भारतिय सेना के अधिकारियों को दी जाने वाली सुविधाओं से जुड़ी तमाम महतपूर जानकारी आपके साथ साजहा करने वाले हैं तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं आज का विडियो लेकिन उसे पहले अगर आप एक डिफेंस एस्परिंट हैं और SSB इंटर्व्यू, NDA, CDS, FCAT जैसे एक्जाम्स के लिए प्रिपेर कर रहे हैं तो आप SSB क्रैक एक्जाम्स के कोर्स को चेक करना ना भूलें आप हमारी लर्निंग अप्लिकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं चलिए तो बढ़ते हैं आगे भारतिय सेना युवाओं को एक बेहतरीन करियर ऑपरचुनिटी देती है जिसका हिस्सा बनकर वो अपना जीवन गौरवपूर्ण तरीके से व्यतीत कर सकते हैं भारतिय सेना राश्टर की सेवा करने के लिए एक विशिष्ट करियर तो देती ही है इसके साथ ही एक व्यक्ति को शानदार वेतन, सासिक कारियर, खेल, विविद चनौतियों से भरे अवसर और एक लीडर की भूमिका में डिवैलप करने का मौखा भी प्रदान करती है दोस्तों, आज हम भारतिय सेना के अधिकारियों को मिलने वाली इनही सुविधाओं की चर्चा करेंगे चलिए तो सबसे पहले बात करते हैं सैलरी की शानदार सैलरी, भारतिय सेना एक बहुत ही प्रोफेशनल ओगनाईजेशन है और इसी वजह से वो अपने अधिकारियों को कम से कम पाँच फिगर्स में सैलरी प्रोवाइड करती है अगर बात करें एक यंग ऑफिसर की जो लेफटेनिट के रैंक पे होता है उन्हें कम से कम सत्तर हजार से असी हजार रुपे महिना सैलरी मिलती है इतना ही नहीं, अकैडेमी में ट्रेनिंग के दोरान भी कडेट्स को 56,100 पर मंद स्टाइपन भी दिया जाता है चलिए तो बढ़ते हैं आगया और सैलरी के अलावा उन्हें फ्री मेडिकल फसिलिटीज मिलती है भारतिय सिना अपने अधिकारियों को और उन पर आशरित उनके परिवार के सदस्यों को फ्री मेडिकल फसिलिटी भी प्रोवाइड करती है दोस्तों यहाँ पर यह जानना बहुत ज़रूरी है कि आशरित यानि की डिपेंडेंट कौन कौन हो सकता है ऑफिसर्स की वाइफ, चिल्डरन, पेरेंट्स ही डिपेंडेंट हो सकते हैं साथ ही यह जानना भी ज़रूरी है कि एक ओफिसर का बेटा 25 साल की उम्र तक और बेटी अनमैरिट होने तक ही डिपेंडेंट में काउंट किये जाते हैं इसके अलावा उन्हें फ्री राशन भी दिया जाता है भारतिय से इन अपने अधिकारियों को फ्री राशन प्रोवाइड करती है साथ ही जो ऑफिसर अपनी फैमिली के साथ रहते हैं उनका राशन उनके घर पर भी फ्री डिलिवरी करती है ताकि उन पर बढ़ती महंगाई का बोज ना पड़े अब जानते हैं मैस फिसलिटी के बारे में जिन अधिकारियों की शादी नहीं हुई है या वो अपनी फैमिली के साथ नहीं रहते हैं वे अपना नाश्ता, दोपहर का भोजन और रात का खाना मैस में मुफ्त में कर सकते हैं ऐसे अधिकारियों से अधिकारी मैस द्वारा केवल नाम मातर का मैस रखर खाब शुल्क वसूल किया जाता है जिसे मैस मेंटिनिंस चार्ज भी कहा जाता है वहीं लीव की अगर बात करें तो भारतिय सेना अपने अधिकारियों को साल में 90 दिन तक की पेड लीव भी देती है इसके अलावा Railway Warrants, इंडियनार में अपने अधिकारियों को भारत में कहीं भी आने जाने के लिए Free Railway Warrants भी प्रदान करती है इंडियनार में उन्हें accommodation की सुवधाईं भी देती है जैसे कि वे अपने अधिकारियों और उनके साथ रह रहें उनके परिवारों के लिए free accommodation भी प्रदान करती है इसके अलावा एक होता है CEA यानि की Children Education Allowances भारतिय से न अपने serving personnel को उनके बच्चों की studies के लिए Children Education Allowances भी प्रदान करती है जो की इन बच्चों की अच्छी पढ़ाई में help करता है वहीं बात करें अगर study leave की तो अधिकारियों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए दो साल का paid leave मिलती है कुछ मामलों में higher studies के लिए fees की reimbursement अधिकारियों को दी जाती है साथी अध्यायन के सफल समापन के बाद one time educational allowance भी प्रदान किया जाता है CSD facilities भारतीय सेना CSD facilities भी प्रदान करती है जहां से ये अधिकारी अपने रोजमर्रा के सामान जैसे की साबुन, electric एवं electronics का सामान, बरतन और यहां तक की गाड़ियां भी कम मुल्य पर खरीच सकते हैं और आखरी में हम बात करेंगे sports facilities के बारे में तो अधिकारियों एवं उनके परिवारों के लिए उनके आवास के आसपास खेल कूट की सुवधाई उपलप्त होती हैं बास्केटबॉल कोट से लेकर गोल्फ कोट तक सभी खेल और खेल सुवधाई मुफ्त में प्रदान की जाती है तो दोस्तों ये थी सेना के अधिकारियों को दी जाने वाली सुवधाऊं के बारे में जानकारी कि किस तरह कोई अधिकारी सुवधाऊं से परिपूर्ण जीवन जीते हैं हम मिलते हैं आप से एक और वीडियो के साथ तब तक जैहिंद